का के लिए ये फोकस्ड है और पूरे एक साल का CURRENT AFFAIRS मैं आपको दूंगा, चूँकि अब सारे पेपर पोस्टपोन हो चुके हैं। यूपी पीसीएस का जो पेपर है प्री का, अपर का, और जो आरओ आरओ का पेपर है आपका, आरओ ए आरओ का, दोनों पोस्टपोन हो गए हैं। तो मैं दोनों के लिए आपको CURRENT AFFAIRS कवर करा रहा हूँ। ये CURRENT AFFAIRS का PART-5 है। ये मेरा चैनल है civilserviceswithalok। अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब कर दें और नोटिफिकेशन बेल जो है, घंटे का बटन, उसको जरूर दबा दें, जिससे हमारे आने वाले वीडियो का मैसेज आप तक पहुंच सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। देखिए, नेंद्रन केला क्या है? नेंद्रन बनाना ये केरल का है और केरल में स्थानीय नाम जो इसका है वो चेंगाजिकोडे केला है, जो इसका स्थानीय नाम है। इसे जीआई टैग 2014 में दिया गया था। सीएसआईआर और एनआईआईएसटी ने मिलकर नेंद्रन केला से एक नया उत्पाद बनाया है जिसका नाम है बनाना ग्रिट या ग्रेन्यूल्स। बस यही है इसमें इंपॉर्टेंट कि बनाना ग्रिट बनाया गया है अभी नेंद्रन केला से। और दूसरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ सकता है जिसे जीआई टैग प्राप्त है कि नहीं, ऑप्शन में दे देगा चार, उसमें एक ये ऑप्शन रहेगा। और इसको स्थानीय नाम क्या है? चेंगाजिकोडे केला। मन्नथु पद्मनाभम कौन है? मन्नथु पद्मनाभम केरल के कोट्टायम जिले से संबंधित है। ये ये एक सोशल रिफॉर्मर और फ्रीडम फाइटर हैं। नायर सेवा समाज की स्थापना की थी इन्होंने। नायर जो है कम्युनिटी वो केरल राज्य में बारह दशमलव एक जीरो, लगभग बारह परसेंट कम्युनिटी है केरल राज्य में। सामाजिक अन्याय के विरुद्ध इन्होंने आवाज़ उठाई थी। वायकॉम सत्याग्रह में भी ये शामिल हुए थे। वायकॉम सत्याग्रह क्या था? तो केरल में मंदिर में प्रवेश को लेके था ये। 1924-25 के दौरान हुआ था ये सत्याग्रह। ट्रावणकोर केरल, केरल में अस्पृश्यता एक कुप्रथा थी, उसके विरुद्ध ये सत्याग्रह हुआ था वायकॉम। सवर्णों से अवर्णों के बीच जो दूरी होती थी वो 16 से 32 फीट की दूरी बनाए रखने की बात होती थी उस पे उस समय। निम्न जातियों और अछूतों के द्वारा उनको मंदिर में प्रवेश नहीं दिया जाता था केरल में, तो मंदिर में प्रवेश करने के लिए और मंदिर के निकट की सड़कों के उपयोग के बारे में ये आंदोलन हुआ था। 1924 में गांधी जी के नेतृत्व में ट्रावणकोर की महारानी के साथ एक समझौता हुआ था। भारत केसरी का खिताब भी इन्हें दिया गया है और उन्नीस सौ छियासठ में इन्हें पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था। तो ये है मन्नथु पद्मनाभम। बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं इसमें। एक तो ये कौन थे? सोशल रिफॉर्मर, फ्रीडम फाइटर थे। एनएसएस की स्थापना की थी और केरल में नायर की कम्युनिटी की संख्या कितनी है? जनसंख्या बारह दशमलव एक जीरो। चलिए आगे देखते हैं। सावित्रीबाई फुले कौन है? समाज सेवी और महिला शिक्षा की प्रबल समर्थक थी ये। इनका जन्म हुआ था 3 जनवरी 1831 में सतारा महाराष्ट्र में, और इसी दिन 3 जनवरी को ही महाराष्ट्र में बालिका दिवस के रूप में मनाया जाता है।
2021 में 190वीं जयंती इनकी मनाई गई है अभी। 1848 में देश में लड़कियों के लिए पहला स्कूल सावित्रीबाई फुले ने ही खोला था पुणे में। किसान कल्याण मिशन क्या है? उत्तर प्रदेश सरकार का है ये। चूँकि उत्तर प्रदेश सरकार का है तो यूपीपीएसएस और आरओएआरओ के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसे लॉन्च किया गया था 6 फरवरी 6 जनवरी 2021 को। तीन सप्ताह तक 6 जनवरी से 21 जनवरी लगभग के मध्य ये अभियान चलाना था और इसका उद्देश्य था कि जो किसान हैं उनकी आय को दोगुनी करना, तो कृषि को लाभकारी बनाना, कृषि विविधीकरण करना, उर्वरकों के संतुलित उपयोग कर ला, कृषि लागतों को कम करना। लागत कम हो जाएगी, उत्पादन बढ़ जाएगा, तो उससे क्या होगा, आय दोगुनी हो जाएगी। किसानों से प्रत्यक्ष संवाद स्थापित कर उन्हें जागरूक किया जाएगा इसमें। यह है Kisan Kalyan mission will double farmers income. इसमें क्या है, देखिए किसानों की आय सिर्फ तीन हफ्ते में होगी दोगुनी। 6 जनवरी 2021 से दो, छः जनवरी 2021 से 21 जनवरी 2021 तक चलाया जाएगा ये अभियान, चलाया जाना था। 303 ब्लॉक में ये कार्यक्रम शुरू करना था। चलिए पैंगोलिन क्या है, तो ये आपका पैंगोलिन है। अभी उड़ीसा, उड़ीसा सरकार ने इसके जो इसका व्यापार होता है, अवैध व्यापार, अवैध शिकार, उस पर रोक लगाने के लिए अभी योजना बनाई थी, या कह सकते हैं कि सोशल मीडिया पर एक अभियान चलाया था कि बिल्कुल सोशल मीडिया पे वॉच करना है कि इसका अवैध शिकार ना होने पाए। तो इसका आवास कहाँ है, तो देखिए शुष्क क्षेत्र जो है, उच्च हिमालयी क्षेत्र है, पूर्वोत्तर, ये तीन एरिया को भारत में छोड़ दिया जाए, बाकी पूरे भारत में पेंगोलिन पाया जाता है। पेंगोलिन की स्थिति देख लेते हैं, आईयूसीएन की रेड लिस्ट में है शामिल, ये इंडेंजर्ड है, संकटग्रस्त है। और चीनी दो प्रकार की इसकी दो जात प्रजातियां हैं, एक भारतीय पेंगोलिन, एक चीनी। चीनी पेंगोलिन तो क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, खा लेते हैं वो लोग वहाँ पे, गंभीर संकटग्रस्त है। और पेंगोलिन का भोजन क्या है, तो चींटी और दीमक। फ्लोटिंग सौर ऊर्जा परियोजना बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए ये है आपका फ्लोटिंग सौर ऊर्जा परियोजना, ये फ्लोटिंग सौर ऊर्जा परियोजना है। ये सोलर पैनल है जो पानी पे तैर रहे हैं और ये पानी के घटने बढ़ने पे अपने आप को एडजस्ट कर लेंगे, इस तरह से बनाए गए हैं। तो ये कहाँ है, ओमकारेश्वर बांध नर्मदा नदी पे है और ये मध्य प्रदेश में है। इसी ओमकारेश्वर बांध जो है डैम, इसी के पीछे पानी भरा हुआ है और उसी पानी के ऊपर ये तैरते हुए सोलर पावर प्लांट है। तो ये विश्व की सबसे बड़ी फ्लोटिंग परियोजना है। इसका सह, इसको सहयोग कौन कर रहा है, तो अंतर्राष्ट्रीय वित्त निगम आईएफसी, विश्व बैंक और power grid corporation. Solar panel बांध के जल पर तैरते रहेंगे। लगभग 600 मेगावाट इसकी क्षमता होगी, 600 मेगावाट बिजली उत्पादन की। ओमकारेश्वर डैम जो कहाँ पे है, खंडवा डिस्ट्रिक्ट कर्नाटक मध्य प्रदेश में है।
ये अपने आप को एडजस्ट कर लेगा, पानी कम ज़्यादा होगा तो। और तीन एजेंसी है मैंने बताया, आईएफसी, वर्ल्ड बैंक और पावर ग्रिड, जो इसकी सहायता करेंगी। और ये प्रोजेक्ट पावर जनरेशन कब स्टार्ट करेगा? लगभग 2022-23 में। ये इसके 2022 और 23 में ये पावर जनरेशन के लिए बनाया गया है। जगन्नाथ मंदिर, ये है आपका जगन्नाथ मंदिर, ये जगन्नाथ मंदिर है, उड़ीसा के पुरी में है, पुरी उड़ीसा में है। भारत जो हिंदू धर्म के चार धाम हैं उनमें से एक है ये। वैष्णव संप्रदाय का मंदिर है, भगवान श्री कृष्ण का मंदिर है ये जगन्नाथ, उन्हीं को कहते हैं भगवान श्री कृष्ण को। इसे यमनिका तीर्थ भी कहा जाता है और सफ़ेद पैगौड़ा भी कहा जाता है। और इस मंदिर में चार द्वार हैं, सिंह द्वार, अश्व द्वार, व्याघ्र द्वार, हस्ती द्वार। व्याघ्र है ये। इसकी शैली, मंदिर की शैली कैसी है तो कलिंग वास्तु शैली है। वार्षिक रथ यात्रा इस मंदिर की निकाली जाती है, उसमें तीन रथ होते हैं, एक जगन्नाथ का रथ, एक भगवान बलभद्र का रथ, ये बड़े भाई हैं जगन्नाथ जी के, और सुभद्रा का रथ, तो तीन रथ निकलते हैं इसमें। इस मंदिर को किसने बनवाया था तो अनंत वर्मन चोडगंगदेव, एक ही नाम है ये, और ये कलिंग राजा थे। बारहवीं शताब्दी में ये मंदिर बना था। इसका जीर्णोद्धार मरम्मत किसने करवाया था तो उड़िया, उड़िया शासक कौन थे? अनंग भीमदेव जो थे, उन्होंने इसका जीर्णोद्धार करवाया था। ये है जगन्नाथ का मंदिर। UNSC United Nation Security Council और भारत, तो देखिए ये आपका मेंस के लिए है, यूपीएससी या यूपीपीसीएस मेंस के लिए है। बाकी प्रीलिम के लिए बस ये इंपॉर्टेंट है कि ये आठवीं बार भारत इसका अस्थायी सदस्य बना है। अस्थायी परमानेंट, जो परमानेंट मेंबर है, अस्थायी सदस्य हैं, वो तो पाँच हैं। भारत इसका आठवीं बार अस्थायी सदस्य बना है और भारत का चयन किया गया है 2021-22 के लिए। ये पहले है कि भारत ने कब कब इसमें अस्थायी सदस्यता ग्रहण की है। जुकू घाटी कहाँ पे है? तो देखिए जुकू घाटी नागालैंड और मणिपुर की सीमा पे है। ये है हमारी जुकू घाटी, ये ये इसमें आग लग जाती है अक्सर। जुकू घाटी कहाँ है? नागालैंड मणिपुर की सीमा पे है। जापफू पर्वत एक है, जापफू पर्वत श्रृंखला के पीछे अवस्थित है ये जुकू घाटी। इसमें अभी वनाग्नि हुई है, इस पर काबू पा लिया गया है, जनवरी की बात है ये। और 2006, 2010, 12, 15 अक्सर यहाँ पे आग वनों में, जंगल में आग लग जाया करती है। तो इसका लोकेशन याद रखिएगा कहाँ पे है, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और फूलों की घाटी है ये, ये देखिए फूलों की घाटी है और ये यहाँ पे आग लगी हुई है इस जंगल में, इस पर काबू पा लिया गया है। कायाकल्प पुरस्कार स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया था कायाकल्प पुरस्कार, और 15 मई 2015 को शुरू किया गया था। ये राष्ट्रीय पहल थी कायाकल्प। इसका उद्देश्य क्या है कायाकल्प पुरस्कार का? तो सार्वजनिक और स्वास्थ्य सुविधाओं में स्वच्छता और सफाई को सुनिश्चित करना, स्वच्छता और सफाई पर ध्यान केंद्रित करना है। अभी पांचवा राष्ट्रीय कायाकल्प पुरस्कार जो प्रदान किया गया है वो सार्वजनिक तथा निजी स्वास्थ्य सुविधाओं को दिया गया है, तो इनको दिया गया है पांचवा राष्ट्रीय कायाकल्प पुरस्कार।
प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना 3 जनवरी 2016 को ये लॉन्च की गई थी। इसके पाँच वर्ष पूरे हो गए हैं। 13 जनवरी 2016 को लॉन्च की गई थी, 13 जनवरी 2021 को पाँच वर्ष पूरे हो गए हैं। इसका उद्देश्य क्या था? तो किसानों को न्यूनतम समान बीमा किस्त पर जोखिम समाधान प्रदान करना। इसका दायरा क्या है? सभी खाद्य और तिलहनी फसलें तथा वार्षिक वाणिज्यिक फसलें और बागवानी फसलें जिनके लिए पिछली उपज के आंकड़े उपलब्ध हैं। इसमें बीमा किस्त की रकम क्या है? तो रबी फसल के लिए है डेढ़ परसेंट है, खरीफ फसल के लिए दो परसेंट है और वाणिज्यिक फसल के लिए पाँच परसेंट है। राष्ट्रीय युवा दिवस प्रत्येक वर्ष स्वामी विवेकानंद की जयंती पर 12 जनवरी को इनकी जयंती होती है, राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है। चौबीसवां राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया गया है अभी 2021 में 12 जनवरी 2021 को, और इसमें प्रतिस्पर्धा सहित विभिन्न गतिविधियों का आयोजन किया जाता है। 2021 राष्ट्रीय युवा दिवस की थीम क्या है? युवा उत्साह नए भारत का। और 12 से 16 जनवरी 2021 के मध्य युवा महोत्सव मनाया गया है। इसका आयोजन भारत सरकार के युवा मामले के और खेल मंत्रालय द्वारा किसी एक राज्य के सहयोग से किया जाता है। ये पूछा जाए, जैसे पूछा जाएगा कि किसके सहयोग से किया जाता है, तो किसी एक राज्य के सहयोग से। 2019 में राष्ट्रीय युवा महोत्सव के हिस्से के रूप में राष्ट्रीय युवा संसद 2019 से एक राष्ट्रीय युवा महोत्सव के साथ साथ एक राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव का भी आयोजन किया जाता है। किसका? तो राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव 2019 से। बचपन का नाम क्या था स्वामी विवेकानंद के? तो नरेंद्र नाथ दत्त था। इनके गुरु थे रामकृष्ण परमहंस और अठारह सौ सत्तानबे में इन्होंने रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी। सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है? ये पूछा भी गया क्वेश्चन है। सुल्तानपुर, सुल्तानपुर से याद सुल्तानपुर की आ जाती है, जबकि है ये हरियाणा के गुड़गांव में। इसके भीतर ही सुल्तानपुर झील अवस्थित है। यहाँ पे कौन पाया जाता है? तो ब्लैक बक और नील गाय। पक्षी कौन से पाए जाते हैं? Siberian crane. एक और इंपॉर्टेंट है, कालेसर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? तो यमुनानगर हरियाणा में है। माघी मेला क्या है? गुरु गोविंद सिंह की खोज में जब मुगल सेना गुरु गोविंद सिंह को मारने के लिए खोज रही थी तो उनकी गुरु गोविंद सिंह जी की हमले से, मुगल सेना के हमले से उनकी रक्षा करने करते हुए 40 सिख बलिदान हो गए थे। ठीक है, उन्हीं के बलिदान को याद किया जाता है। इसे बोलते हैं 40 मुक्ते, माघ महीने, इसी को माघी बोलते हैं। जो चालीस, 40 सिखों का बलिदान हुआ था उन्हीं को माघी बोलते हैं। माघी की पूर्व संध्या पर लोहड़ी त्यौहार मनाया जाता है और लोहड़ी में क्या होता है, बेटों के जन्म की शुभकामना के उद्देश्य से अलाव जलाया जाता है। 40 मुक्ते, जो 40 सरदार थे बलिदान हुए थे, उनका अंतिम संस्कार जिस दिन किया गया था वो माघ महीने का पहला दिन था। इसी त्यौहार के नाम पर इसका नाम माघी रखा गया।
आज का वीडियो यहीं पर है और अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ये सब्सक्राइब का रेड वाला बटन है, इसको सब्सक्राइब कर दें। ये नोटिफिकेशन बेल है, ये बेल प्रेस कर देंगे इस पर तो जो भी मैं वीडियो अपलोड करूंगा उसका मैसेज आप तक पहुंच जाएगा। और इसको लाइक करें, शेयर करना ना भूलें फ्रेंड एंड फैमिली मेम्बर्स के साथ जो भी पढ़ाई करते हों, और कमेंट करें इसमें। चलिए आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।